इस वीडियो नंबर 24 अफ मैगनेटिक एफेक्ट अफ करेंट और इस वीडियो के अंदर हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं कि जो चार्जड पार्टिकल है जब वो मूव करता है मैगनेटिक फिल्ड में तो अविशली मूव करता है तो उसके कौडिनेट्स चेंज होंगे तो पुश्चन है एपार्टिकल अफ स्पेसिफिक चार्ज अल्फा अल्फा होता है Q अपॉन M स्पेसिफिक चार्ज चार्ज अपॉन मास एंटर अ उनिफॉर्म मैगनेटिक फिल्ड की डिरेक्शन दी हुई है विलॉस्टी गिवन है फ्रॉम दा ओरिजन find the time dependence of velocity time dependence of velocity and position of the particle time dependence मनलब position time के साथ चेंज हो रही है velocity भी चेंज हो रही है वो direction चेंज हो रही है उसकी speed चेंज नहीं होती magnetic field में यह हम clear कर चुके हैं तो हमने क्या किया यह देखो हमने यह पहले coordinate यहां बनाए इसको पहले यहीं पर समझने की कोशिश करते हैं यह हमारी x-axis और y-axis और एक और बात धियान रखना है आपने कि जिस axis पे आपको magnetic field दिया हो उसके perpendicular plane में circle बनता है यानि कि यह z-axis के long है यानि यह x-y-axis में आपका circle बनेगा यह done है ठीक है पहली बात कहां बनेगा वो भी बताता हूं यह आगया आपका velocity vector v naught i cap यह हो गया v naught जो circle बनेगा और magnetic field हम मान रहे हैं कि पूरा फैला हो रहा है पूरा सब जगा है ठीक है उसको आप मैं बनानी रहा है आप समझ लो कि इस पूरे space में magnetic field है uniform magnetic field है ठी circle बनेगा वो ध्यान देना है आपने पहली बात यह कि cross है माइनस cake app है तो माइनस cake app का मतलब हुआ कि magnetic field अंदर है फ्लेमिंग्स left hand rule लगाओ या cross product पे command है वो लगाओ और आप result बनाओ force कहां लगी जिदर force लगती है center of the circle वहीं होता है पहली बात center of the circle इसका मतलब कहां होगा इस axis में और दूसरी बात क्या दूसरी बात वो tangent होगा किसके साथ आपके V naught के साथ वो tangent बनाना है और वो circle बनेगा ऐसा यह बनेगा आपका circle उसका center होगा यहां किसी particular point पे अगर मैं बात करूँ जैसे यहां पे बात करता हूँ तो यहां पे velocity vector कैसा होगा ऐसा position vector आपको बड़े अच्छे से पता है कि हम इस तरह से बनाते हैं यह हो गया आपका r vector यह आपका r है यह आपका velocity है vector है दोनों इनके मैंने आप coordinates बताने हैं कि कैसे कैसे change होंगे यह change हो रहे हैं यह तो दिखाई दे रहा है हमें यह circle बना ऐसे ठीक है आप देखो अब क्या नज़र आ रहा है हमें छोड़ दो इसको रहा है ठीक है अब क्या नज़र आ रहा है हमें अब इसके coordinate पता लगाने आप देखो अब मैं एक चीज ओर बनाता हूँ यहाँ पर V का मैं angle theta ले लेता हूँ यह वाला if we take this as angle theta यह angle 90 है tangent के साथ हमेशा angle 90 बनता है radius का यह 90-theta हो गया और यह फिर से theta हो गया क्योंकि यह 90 है ठीक है तो clearly नज़र आना चाहिए आपको की कौन-कौन सा angle theta आएगा ठीक है तो मैंने आपको बता दिया अब देखो मैं आपको क्या बता रहा हूँ मैं फिर से बता दे यह angle आपका theta है और यह angle भी आपका theta है मैंने अभी explain कर दिया कैसे ठीक है यह आपका R यह आपका V मैंने यह same diagram पीछे बना के दी हुई है ठीक है यह आगया आपका जो diagram मैंने बनाई ठीक है यह आप इदर V vector लिग दो यह आपका V vector है जिसकी value आपको given है V naught है इसकी value magnitude मतलब V naught है direction i cap है फिर यह force की direction है यह भी मैं बता देता हूँ आपको ठीक है बनाने की ज़रूरत नहीं भी है center of the circle आपको मैंने बता दिया यह है tangent जाएगा किस के साथ velocity के साथ यह भी पहले बताया था अब मैंने coordinate जो पता लगाने है वो देखो मैं लिख रहा हूं यहाँ तो V equal to क्या बना वी एकस आई देखो V vector equal to बना V cos theta i plus V sin theta j बन गया थिटा equal to omega t होता है बाद में बात करते हैं आर देखो आर किसके बराबर बना आर का यह और यह component है ठीक है ये component और ये वाला component ये वाला component की पहले बात करते हैंकर i cap वाला और ये जे cap वाला i cap वाला component theta के सामने वाली side theta के सामने वाली side sine होती है इसलिए क्या बना r sin theta i cap प्लस अब ये चाहिए मुझे ये पूरा यहां से लेके यहां तक r है ठीक है ये पूरा यहां से लेके r है ये है r cos theta तो इसलिए क्या बनेगा r minus r cos theta r minus r cos theta j cap ठीक है ये एक्चली मेरे को ये बताना था आपको यहां एक चीज मैं गड़बड कर रहा हूँ ये आपका center से जो आएगा ना यहां से origin से ये आपका r है ये आपका r है ये theta यहां लिखने की कोई खास ज़रूरत नहीं है ठीक है r ये आएगा तो उसी हिसाब से हमने निकाल लिया basically अगर ये r है तो तो इसका ये वाला component है ये तो हो गया जो इसके बराबर ठीक है ये इसके बराबर और ये जो आया ये किसके बराबर आया कुन सा वाला ये वाला ये किसके बराबर आया आप धियान से देखो किसके बराबर आया आर टोटल है आर और माइनस ये वाला ठीक है तो आर माइनस आर कॉस थीटा ठीक है वो मैंने लिखके रखा हुआ है गबराने की कोई जरूरत नहीं है ये देखो r minus r cos theta कैसे आया वो आपको बता दिया देखो r vector ये एक चीज़ मैंने गड़बड लिखी है यहां यह r vector यहां नहीं लिखना आप यहां से यहां आप join करोगे न जब this is r vector ठीक है वो नहीं लिखना this is r vector ये जो मैंने red color में बनाया न इसको r vector लिखना प्लीज ये मैंने गलत लिखा था यहीं नहीं है r vector हाँ होगा ये भी r के बराबर लेकिन ये r vector नहीं ये r vector नहीं है इसको r vector नहीं लिखना r लिखना vector हटा देना इसका इसका vector हटा दो इधर सिरफ क्या लिखो r r vector कहा है फिर इसके origin से ये वाले point से इधर तक इसको बोलेंगे R, R vector, this is R vector, please mind it, मैंने center से नहीं sent, ये R vector है, इस R vector की value, एक component ये, ये इसके बराबर है, और ये किसके बराबर है, आभी बताया मैंने sin theta, ये total R है लेकिन मुझे ये चाहिए, मुझे तो सिर्फ ये चाहिए, मुझे तो इतना portion चाहिए तो ये total R में से ये minus कर दिया है, ठीक है, हो गया, अब देखो, यहाँ से निकाल ली R vector, R vector की value अगर ये वाली, उसके बाद ये आगया, आपका VX, VI मैंने लिखा मैंने, लेकिन बाद में मैंने लिखाया इसको उसमें, R की value देखो ये होती है, मैंने याद रख ली हुई ह M V upon Q V, फिर उसने बोला लेकिन Q और उसने terms में, alpha की terms में निकालना question में लिखा हुए, V की value V naught है, V यहाँ पे speed होती है, मैं बता देता हूँ, आपको speed change नहीं होती, मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, कि यहाँ पे आपको ये V vector दिखाई दे रहा है, ये V vector, direction change हो direction किया है, ठीक है, अब देखो, ये समझा आगी बात, फिर यहाँ से हमने लिखा V naught, alpha की terms में लिखा तो, alpha की terms में बन गया, V naught upon alpha, alpha B, ठीक है, alpha B, क्योंकि Q upon M किसके बराबर होता है, alpha के, फिर T is equal to 2 pi R upon, ये मैंने बताया हुए, sub time period, time period से मैंने omega निकाल लिया, theta जो हम बार-बार use कर रहे हैं हर जगा, यहाँ पे, यहाँ पे भी करना है V में, तो theta की value कितने लेनी है, omega T, ये आपको याद होना चाहिए, theta equal to omega T होता है, ठीक है, ये पढ़ा हुए हमने circular motion, rotation motion में, तो ये आगे आपका omega, ये omega, omega T, ठीक है, ये हो गया R, R की value मैंने लिखिया उपर, ये R, omega T की जगा ये डाल दिया, ये भी वैसे ही लिखना है, ये भी वैसे ही लिखना है, देखो, देखो, ये, इसके दो component, एक V cos theta और एक V sin theta, उसी दरह से मैंने यहाँ लिखके, ये भी ये theta की value वही डाली है, जो मैंने पहले से लिखी है, ठीक है, तो ये आपका यहाँ से खतम होता है question, ठीक है, और ये अच्छा question है, इसको बहुत अच्छे से सीखो, मैंने इस पे एक दो question और कराऊंगा, आपको उससे और clarity आएगी, thank you very much.